दोस्तों आज का ये वीडियो मेरे हिसाब से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट या इंटरेस्टिंग होने वाला है और ये वीडियो होने वाला है Schwarzkopf brand के कलर पर। आज मैं आपको Schwarzkopf brand में जो रॉयल इगोरा फैमिली है, जिसे हम परमानेंट हेयर कलर फैमिली भी कहते हैं या अमोनिया बेस्ड कलर फैमिली भी कहते हैं, उसके बारे में बात करने वाला हूँ। वैसे तो इस रॉयल इगोरा फैमिली में बहुत सारी सब फैमिली है, जैसे कि pastel family, high leaf family, fashion leaf family, abstract family, absolute family वगैरह वगैरह, ऐसे कई सारी फैमिली है। इसमें से मैं आज एक स्पेसिफिक फैमिली पर बात करने वाला हूँ जिसका नाम है रॉयल इगोरा एब्सोल्यूट फैमिली। और आज के इस वीडियो में हम पूरी तरह प्रैक्टिकली भी देखेंगे और साथ में थियरी भी जानेंगे इस रॉयल इगोरा में जो एब्सोल्यूट फैमिली है उसके बारे में। तो दोस्तों कहीं जाइए मत, एंड तक इस वीडियो को ज़रूर देखिए। अगर आपको ये रॉयल इगोरा में जो एब्सोल्यूट फैमिली है उसके बारे में थोड़ा सा डिटेल जानकारी चाहिए तो। दोस्तों मैं Ajay from Infinity Salon Education आपका स्वागत करता हूं आज के इस स्पेशल ट्रेनिंग वीडियो में जो होने वाला है। याद रखिए, रॉयल Schwarzkopf brand की जो रॉयल इगोरा फैमिली है उस फैमिली में जो एब्सोल्यूट फैमिली है उस पर ये वीडियो होने वाला है। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पर देखिए, फैमिली का नाम है, ये कंपनी का नाम है Schwarzkopf और जो हम कलर की फैमिली की आज बात कर रहे हैं उसका नाम है रॉयल इगोरा। आज हम इसी कलर पर बात करने वाले हैं और इसमें बहुत सारे इंटरनल शेड्स आपको दिखाई देंगे। इस ये देखिए यहाँ पर बहुत सारे अलग अलग आपको शेड दिखाई दे रहे हैं। इसमें से आज मैं जो बात करने वाला हूँ वो है एब्सोल्यूट फैमिली। यहाँ देखिए ये एब्सोल्यूट फैमिली, आज मैं इस फैमिली के बारे में बात करने वाला हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पर आज मैं इसी फैमिली पर बात करने वाला हूँ। ध्यान से देखिए दोस्तों, यहाँ पर देखिए ध्यान से इस ट्यूब को, यहाँ पर आपको नाम दिखाई देगा इगोरा, रॉयल इगोरा, और यहाँ पर देखिए यहाँ पर लिखा है एब्सोल्यूट। आज हम इसी एब्सोल्यूट फैमिली पर बात करने वाले हैं। दोस्तों ये जो एब्सोल्यूट फैमिली है Schwarzkopf की तरफ से, ये एक यूनिक कलर फैमिली है। इस ये कलर फैमिली आपको hundred percent grey coverage provide करती है without mixing any base shade. यानी याद रखिए, आपको अगर grey coverage करना है तो आपको अलग से कोई बेस शेड मिक्स करने की ज़रूरत नहीं। आप डायरेक्टली एक सिंगल ट्यूब ले सकते हो और बालों पर अप्लाई कर सकते हो। इसके साथ आप इसमें मेन एडवांटेज आपको ये मिलता है कि आपको हंड्रेड परसेंट कवरेज भी मिलता है और साथ में आपको रिफ्लेक्शन भी मिलता है। यानी अगर आपको कोई एक पर्टिकुलर रिफ्लेक्शन चाहिए तो आपको वो भी मिलेगा विद अ सिंगल ट्यूब। आपको कोई भी याद रखिए बेस शेड मिक्स करने की ज़रूरत नहीं, जो हम बाकी ब्रांड में करते हैं। यानी बाकी ब्रांड में हम क्या करते हैं, फॉर एग्जांपल सपोज अगर मैं कलर लेता हूँ फाइव पॉइंट फोर, यानी अगर फाइव पॉइंट फोर कलर मुझे बालों पे करना है क्लाइंट के बालों पर, तो जनरल और क्लाइंट के बालों में grey coverage है यानी grey hair है, तो आपको उसके साथ फाइव नंबर का बेस भी मिक्स करना पड़ता है।
यानी आपको फाइव पॉइंट फोर के साथ फाइव नंबर का बेस मिक्स करना है, यानी आपको यहाँ पर दो ट्यूब यूज़ करनी पड़ती है। लेकिन Schwarzkopf का Schwarzkopf brand की ये एब्सोल्यूट फैमिली है, इसमें आपको ऐसा करने की कोई ज़रूरत नहीं। आप डायरेक्टली सिंगल कलर ले सकते हो और बालों पर लगा सकते हो और आपको हंड्रेड परसेंट तक grey coverage मिलता है। और grey coverage के साथ आपको एक कलर का चेंज भी मिलता है, यानी आपको रिफ्लेक्शन चाहिए या एक दो लेवल बालों को लिफ्ट करना है, वो भी आप इस कलर से कर सकते हो। और ये ऐसा इसलिए पॉसिबल है क्योंकि आप अगर कोई भी आप एब्सोल्यूट फैमिली का शेड को देखोगे तो उसके अंदर ज़ीरो नंबर होता है, रिफ्लेक्शन में ज़ीरो होता है, और ज़ीरो का मतलब होता है नेचुरल रिफ्लेक्शन, और ये नेचुरल रिफ्लेक्शन ही आपको हेल्प करता है grey coverage के लिए। यानी जो ये एब्सोल्यूट फैमिली है इसमें आपको थर्टी परसेंट नेचुरल शेड मिलेंगे जो आपको grey coverage के लिए हेल्प करेगा। इसको मैं आपको एक एग्जाम्पल से समझाता हूँ। यहाँ पर देखिए जो ट्यूब दिख रही है ये है आपकी एब्सोल्यूट एब्सोल्यूट फैमिली की, यानी रॉयल इगोरा की जो एब्सोल्यूट फैमिली है उसकी ये ट्यूब है। और यहाँ पर देखिए शेड नंबर पर यहाँ पर क्या लिखा है फोर डैश एट ज़ीरो। ध्यान से देखिए क्या लिखा है फोर डैश एट ज़ीरो, यानी इसके अंदर ज़ीरो है और ज़ीरो का मतलब होता है नेचुरल, और ये नेचुरली आपको हेल्प करता है grey coverage के लिए। चलो मैं आपको और एक एग्जांपल से समझाता हूँ। सपोज मैं कलर लेता हूँ फाइव डैश फाइव ज़ीरो, यानी इस five dash five zero tube में आप देखोगे फर्स्ट है फाइव, इस फाइव का मतलब होता है बेस, यानी ये आपका फाइव नंबर का बेस है। उसके बाद है हाइफन या डैश, और उसके बाद है फाइव जिसका मतलब है गोल्ड रिफ्लेक्शन, और उसके बाद है ज़ीरो जिसे हम कहते हैं नेचुरल रिफ्लेक्शन, और ये ज़ीरो ही आपका grey coverage के लिए मदद करता है। बाकी जो फाइव है यानी फाइव ज़ीरो में जो फर्स्ट फाइव है ये है आपका गोल्डन रिफ्लेक्शन जो आपके बालों में रिफ्लेक्शन प्रोवाइड करता है। और याद रखिए जब भी हम Schwarzkopf brand के कलर की बात करते हैं तो हम रिफ्लेक्शन को टोन से पहचानते हैं या रिफ्लेक्शन को हम टोन कहते हैं। तो हो सके तो आप टोन वर्ड का यूज़ करें जब भी आप Schwarzkopf brand के कलर की बात करते हो। चलो अब बात करते हैं या देखते हैं Schwarzkopf brand में ये जो एब्सोल्यूट फैमिली है इसमें क्या क्या शेड अवेलेबल है। यहाँ पर दोस्तों मैं बात कर रहा हूँ इंडिया की, यानी इंडिया में क्या क्या शेड्स अवेलेबल है। यहाँ देखिए दोस्तों, यहाँ पर आपको वर्ड लिखा हुआ मिलेगा एब्सोल्यूट, शेड कार्ड में यहाँ पर लिखा है एब्सोल्यूट फैमिली, और इस एब्सोल्यूट फैमिली में इतने सारे शेड्स हैं, एक दो तीन चार पाँच, यानी यहाँ पर पाँच शेड्स अवेलेबल है। इसमें यहाँ पर देखिए शेड का नाम लिखा है seven dash four five zero, उसी तरह यहाँ पे लिखा है सिक्स डैश ज़ीरो सिक्स, फिर उसके नीचे लिखा है फाइव डैश सिक्स ज़ीरो, उसके नीचे लिखा है फोर डैश सिक्स ज़ीरो, उसी तरह यहाँ पर लिखा है फोर डैश एट ज़ीरो। यानी हर एक शेड में आप ध्यान से देखोगे तो इसमें ज़ीरो कॉमन है, और इस ज़ीरो का मतलब होता है नेचुरल, और ये ज़ीरो ही आपको हेल्प करता है grey coverage के लिए। दोस्तों ये जो एब्सोल्यूट फैमिली है ये आपको एक से लेके तीन लेवल तक का लिफ्ट देता है। यानी अगर आपको grey coverage भी करना है और साथ में लिफ्टिंग भी करना है तो आप ये कलर यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आपको सिर्फ grey coverage करना है तो आप इसे ट्वेंटी और थर्टी वॉल्यूम के साथ ही यूज़ कर सकते हो। बाकी अगर आपको लिफ्टिंग करनी है तो आप इसे फोर्टी वॉल्यूम के साथ यूज़ कर सकते हो या प्री लाइटनिंग करके आप ट्वेंटी वॉल्यूम के साथ इसे यूज़ कर सकते हो। लेकिन मैं एक बार फिर से दोहराता हूँ, अगर आपको grey coverage करना है, स्पेशली grey coverage की अगर हम बात करें तो grey coverage के लिए आपको ये प्रोडक्ट, ये कलर आपको ट्वेंटी वॉल्यूम या थर्टी वॉल्यूम के साथ लेना है। वेराज अगर आपको लिफ्टिंग चाहिए, यानी आपको grey coverage नहीं करना, सिर्फ लिफ्टिंग करना है, तो आप इसे फोर्टी वॉल्यूम के साथ यूज़ कर सकते हो। ये फोर्टी वॉल्यूम के साथ आपको तीन लेवल तक का लिफ्ट देता है। बाकी दोस्तों मैं आपको प्रैक्टिकली प्रूव करके भी दिखाने वाला हूँ कि किस तरह से आप इस कलर से grey coverage कर सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको ये देखना है तो इस वीडियो को एंड तक और ध्यान से ज़रूर देखिए। अब गाइज आप ध्यान से सुनिए कैसे आपको इस कलर से grey coverage करना है with the help of twenty volume and thirty volume, यानी कैसे थर्टी वॉल्यूम और ट्वेंटी वॉल्यूम से हम grey coverage कर सकते हैं। तो सबसे पहले याद रखिए, अगर आपके क्लाइंट के हेयर जीरो से लेकर नाइन्टी परसेंट तक ग्रे है तो आप ट्वेंटी वॉल्यूम से भी grey coverage कर सकते हो और थर्टी वॉल्यूम से भी grey coverage कर सकते हो। लेकिन आपके अगर क्लाइंट के हेयर हंड्रेड परसेंट ग्रे है तो आपको सिर्फ ट्वेंटी वॉल्यूम यूज़ करना। याद रखिए, अगर आपके क्लाइंट के हेयर जीरो से लेकर नाइन्टी परसेंट तक ग्रे है तो आप ट्वेंटी वॉल्यूम भी यूज़ कर सकते हो और थर्टी वॉल्यूम भी यूज़ कर सकते हो grey coverage के लिए। वेरस अगर आपके क्लाइंट के हेयर नाइन्टी से ज़्यादा यानी हंड्रेड परसेंट तक ग्रे है तो आपको सिर्फ ट्वेंटी वॉल्यूम यूज़ करना है grey coverage के लिए। और याद रखिए जो ट्वेंटी वॉल्यूम ये आपको tone to tone colour provide करेगा, वेरस थर्टी वॉल्यूम आपको एक लेवल या एक से दो लेवल तक का लिफ्टिंग देगा। अब फाइनली बात करते हैं एक लास्ट पॉइंट की, जो है थर्टी वॉल्यूम पर। यानी ये जो एब्सोल्यूट फैमिली है इसे आप थर्टी वॉल्यूम के साथ भी यूज़ कर सकते हो स्कैल्प के यहाँ पर। बाकी ब्रांड में अगर आप देखोगे तो आपको सिर्फ ट्वेंटी वॉल्यूम ही अलाउड है रूट टचअप के लिए, लेकिन लेकिन ये जो एब्सोल्यूट फैमिली है इसे आप थर्टी वॉल्यूम से भी रूट टचअप कर सकते हो। लेकिन as a safer side I recommend कि आप ट्वेंटी वॉल्यूम ही यूज़ करें। लेकिन अगर Schwarzkopf brand का अगर आप कहना सुनोगे तो उनका तो ये कहना है कि आप थर्टी वॉल्यूम भी यूज़ कर सकते हो स्कैल्प के यहाँ पे, यानी रूट टचअप के लिए, यानी as per company standard, that is Schwarzkopf की Schwarzkopf company के स्टैंडर्ड के हिसाब से आप ट्वेंटी वॉल्यूम भी रूट टचअप के लिए यूज़ कर सकते हो और थर्टी वॉल्यूम भी यूज़ कर सकते हो। लेकिन मैं रिकमेंड करता हूँ कि आप जनरली ट्वेंटी वॉल्यूम यूज़ करें रूट टचअप के लिए। सो फ्रेंड्स, ये थी डिटेल जानकारी इस एब्सोल्यूट फैमिली की, जो रॉयल इगोरा फैमिली की एक सब फैमिली है। अगर फिर भी आपको कोई इस फैमिली के बारे में डिटेल जानकारी चाहिए या कुछ डाउट्स है तो नीचे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए, मैं उसका आपको आंसर देने की कोशिश ज़रूर करूँगा। बाकी चलो आप प्रैक्टिकली देखते हैं कैसे हम इस कलर से grey coverage करेंगे।
गाइस ये देखिए हमारे मॉडल के हेयर, यहाँ पर आप grey hair देख सकते हो। यहाँ पर हमारी मॉडल के thirty to forty percent hair ये ग्रे है। और आज इसी हेयर पर हम Schwarzkopf brand का igora royal family में जो एब्सोल्यूट फैमिली है उसका कलर से हम grey coverage करेंगे। और इसके लिए हमारा फार्मूला एकदम सिंपल है। ये देखिए हमारा फार्मूला, यहाँ हमने igora royal family में जो एब्सोल्यूट फैमिली है उसका six dash zero six colour लिया है और उसके साथ हमने ट्वेंटी वॉल्यूम डेवलपर यूज़ किया है। और यहाँ पर कलर और डेवलपर का हमारा मिक्सिंग रेशियो है one is to one, that is fifty fifty. हमारा प्रोडक्ट भी रेडी है। अब चलो एप्लीकेशन की शुरुआत करते हैं। बाकी आप एप्लीकेशन कैसे करना है वो आपको अच्छी तरह पता होगा। सिर्फ आपको यहाँ पर एक बात याद रखनी है कि आपका प्रोसेसिंग टाइम होगा थर्टी मिनट से लेके फोर्टी फाइव मिनट्स। और प्रोसेसिंग टाइम कंप्लीट होने के बाद हम हेयर वॉश करेंगे और क्लाइंट के बालों को ड्राई करके आपके सामने इसका रिजल्ट प्रेजेंट करेंगे। और दोस्तों ये देखिए इस कलर का रिजल्ट, यहाँ हमारे मॉडल के grey hair hundred percent cover हो गए। You can see it. अगर फ्रेंड्स आपको ये वीडियो और ये रिज़ल्ट पसंद आया हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और इस वीडियो को एक लाइक भी ज़रूर करें। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में कोई और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए bye bye, take care, have a nice day.